Hello friends, welcome to Studyguru Pathshala. मैं विलास और आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को, जो है आपका सार लेखन यानी Precis Writing, और ये हिंदी में होगा। practice set-1 होगा ये, और इसमें हम लोग बेसिकली ये सीरीज चलेगी पूरी, जिसमें मैं आपको सारे इंपॉर्टेंट जो प्रेसिस से रिलेटेड पैसेज बन सकते हैं, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए एग्जाम में कैसे इनको करना है और बेस्ट पॉसिबल वे क्या होगा आप लिखने का। ठीक है, ये सारी चीज़ें हम लोग इस सीरीज़ के अंतर्गत डिस्कस करेंगे। तो आप इसके सारे वीडियोस को देखिएगा, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप पूरी कंप्लीट सीरीज़ को वॉच कर सकते हो। राइट फ्रेंड्स, तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहले कुछ इंपॉर्टेंट जो नियम है इससे रिलेटेड वो देख लेते हैं। सार लेखन के नियम क्या क्या है, किस बेसिस पे आप बेसिकली इसको समराइज करोगे, प्रेसिक्स लिखोगे, इसका क्या बेसिकली नियम है वो देख लेते हैं। अब जैसे कि इसमें सबसे पहला नियम है पूर्णता, यानी जो भी आप संप्रेषण स्वतः पूर्ण होना चाहिए, यानी कि जो आप जो आपको पैसेज दिया गया है उसको अराउंड आपको 1/3 पार्ट में उसको कन्वर्ट करना होता है। जो भी पैसेज है उसको एक तिहाई हिस्से में उसको कन्वर्ट करना होता है, और ये पूरी तरह से कंप्लीट होना चाहिए, पूर्ण होना चाहिए। यानी कि जो भी चीज़ें उस पैसेज में बताई गई हैं उसको आपको शॉर्ट में करना है, लेकिन उसकी मीनिंग कंप्लीट होनी चाहिए। मीनिंग में ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने कोई हिस्सा छोड़ दिया, कोई पार्ट छोड़ दिया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। राइट। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो स्पष्टता, यानी संप्रेषण की अर्थ व्यंजना स्पष्ट होनी चाहिए। यानी जो भी प्रेसिक्स है आपका, जो भी सार आप लिख रहे हो वो स्पष्ट होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए। मतलब जो जो चीज़ें उसके बारे में बताई गई हैं पूर्ण पैसेज में, उसको आपको शॉर्ट में भी वही सेम चीज़ रखनी है। यानी कि पूर्ण तरह से सही तरह से स्पष्ट होना चाहिए, क्लियरली चीज़ों को मेंशन किया जाना चाहिए। राइट। इसके अलावा जो अगली आती है, इसमें अगला जो नियम आता है ये सरलता है, भाषा की सरलता। यानी आपको बिल्कुल शुद्ध शब्दों में और शॉर्ट में लिखना है और सिंपल लैंग्वेज रखनी है। यानी भाषा जो होनी चाहिए जितनी हो सके सरल हो, जितनी हो सके सिंपल हो। ठीक है, कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स का उपयोग बिल्कुल नहीं करना, सरल शब्दों का उपयोग करना है। ठीक है, अगला नियम यही है कि सरल शब्दों का प्रयोग किया जाना चाहिए। जितने इजी से इजी शब्द हैं उनका उपयोग करोगे आप, बिल्कुल भी हार्ड या टफ वर्ड्स का उपयोग नहीं करना, ना ही ऐसे शब्दों का उपयोग करना है जो जिनकी एक से ज़्यादा मीनिंग होती है। ठीक है, क्योंकि वो फिर एग्जामिनर को कंफ्यूज कर सकते हैं ऐसे शब्द। राइट, तो इन चीज़ों का आप लोग ध्यान रखेंगे। इसके अलावा भाव और भाषा की शुद्धता होनी चाहिए, मतलब भाव क्या चीज़ एक्सप्रेस का एक्सप्रेशन जो है वो क्लियर होना चाहिए, भाषा यानी जो लैंग्वेज है वो भी क्लियर होनी चाहिए। राइट। इसके साथ ही साथ प्रवाह और क्रमबद्धता होनी चाहिए, मतलब एक फ्लो होना चाहिए कि जो आप लिख रहे हो वो एक फ्लो में चलना चाहिए, सारी चीज़ें एक फ्लो में होनी चाहिए। इसके अलावा जो आपको ध्यान रखना, मुहावरे के लिए मुहावरा रखना ठीक नहीं है। यानी अगर कोई मुहावरा दिया गया है तो मुहावरे का आप अर्थ लिख सकते हो शॉर्ट में, आप उसकी जगह मुहावरा ही अगर मुहावरे के बदले मुहावरा नहीं लिखना है आपको, ठीक है। तो ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट नियम है, मोस्ट इंपॉर्टेंट रूल्स हैं जो कि आपको फॉलो करने हैं जब आप Precis Writing लिखोगे तो, राइट दोस्तों। तो यहाँ तक आई होप समझ में आ गया होगा। अब हम लोग मूव करते हैं डायरेक्टली पैसेज की ओर, ठीक है। अब जैसे ये पहला पैसेज आपको दिया हुआ है, पहले आपको इसको पढ़ना है अच्छे से, ठीक है। सबसे पहला काम ये करना है, पैसेज को आप एक से दो बार पढ़ोगे ताकि आपको समझ में आ जाए वो किस चीज़ के बारे में है और इसकी थीम डिसाइड करनी है, ठीक है। तो जैसे कि हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं, ऋतुराज बसंत के आगमन से ही शीत का भयंकर प्रकोप भाग गया, ठीक है। पतझड़ में पश्चिम पवन ने जीर्ण शीर्ण पत्तों को गिराकर लता कुंजों, पेड़ पौधों को स्वच्छ और निर्मल बना दिया। वृक्षों और लताओं के अंग में नूतन पंक्तियों के प्रफुल्लतन से यौवन की मादकता छा गई। कनेर, करवीर, मदार, पाटल इत्यादि पुष्पों की सुगंध दिग्गंध अपनी मादकता का संचार करने लगी। न शीत की कठोरता न ग्रीष्म का ताप, सशीतोष्ण वातावरण में प्रत्येक प्राणी की नस नस में प्रफुल्लता और उमंग की लहर उठ रही है। अब देखो यहाँ पर इतनी आपने इतना पैसेज आपने पढ़ा, आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पर ऋतुराज के संबंध में, यहाँ पर बसंत के संबंध में बताया जा रहा है कि बसंत में जो हमारा वातावरण होता है वो कैसा हो जाता है, वृक्ष कैसे हो जाते हैं, पेड़ पौधे, फूल, उनमें क्या बदलाव आता है, इन सब चीज़ों के बारे में बताया जा रहा है, ठीक है। इसके और बाद आगे देखोगे आप, गेहूं के सुनहरे बालों से पवन स्पर्श के पवन स्पर्श के कारण रुंझुन सा का संगीत फूट संगीत फूट रहा है। पत्तों के अधरों पर सोया हुआ संगीत मुखर हो गया है। पा पलाश वन अपनी अरुणिमा में फूला नहीं समाता है। ऋतुराज वसंत के सुशासन और सुव्यवस्था की घटा हर ओर दिखाई पड़ती है, राइट। इसके बाद देखो, कलियों के यौवन की अंगड़ाई भ्रमर के आम्र तृण दे रही है। अशोक के अग्रिवर्ण कोमल और नवीन पत्ते वायु के स्पर्श से तरंगित हो रहे हैं। शीतकाल के टुटरे अंगों में नई स्फूर्ति उमड़ रही है। वसंत के आगमन के साथ ही जैसे जीर्णता और पुरातन का प्रभाव तिरोहित हो गया है। प्रकाश के कण कण में नए जीवन का संचार हो गया है। अभी दोस्तों यहाँ पर हम लोगों ने देखा जो अगला पैरा था, इसमें भी यहाँ पर बसंत के बारे में ही बताया गया है कि कलियों पर, वृक्षों पर और बसंत के आगमन से क्या-क्या प्रभाव पड़ रहा है, प्रकृति पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, ठीक है। मतलब अभी भी पूरी तरह से बसंत के ऊपर ही पूरा एक्सप्लेन किया जा रहा है, उसके बारे में ही बताया जा रहा है, राइट। लास्ट पैरा देखते हैं। आम्र मंजरियों की भीनी गंध और कोमल कोयल का पंचम आलाप, भ्रमरों की गुंजन और कलियों की चटक, वनों और उद्यानों के अंग में शोभा का संचार, सब ऐसा लगता है कि जीवन में सुख ही सत्य है। आनंद के कण क्षण का मूल्य पूरे जीवन को अर्पित करके भी नहीं चुकाया जा सकता है। प्रकृति के वसंत के आगमन पर अपने रूप को इतना संवारा है, अंग अंग को सजाया और रचा है कि उसकी शोभा का वर्णन असंभव है, इसकी उपमा भी नहीं की दी जा सकती। ठीक है, तो ये पूरा पैसेज था आपका। और यहाँ पर आपने देखा होगा ज़्यादातर जगह जो है आप बार बार देख रहे हो कि यहाँ पर जो है प्रकृति के बारे में ही सारी चीज़ों के बारे में बताया गया है। और बसंत ऋतु में क्या होता है, बसंत ऋतु के ऊपर ही पूरा पैसेज, अगर आप ध्यान से अगर आपने समझा होगा इस पैसेज को, ठीक है, क्योंकि बसंत रूप बसंत के आने से क्या क्या बदलाव होते हैं हमारी प्रकृति में, पेड़ पौधों में, जीव जंतुओं में, वो सारी चीज़ों को यहाँ पर बढ़िया तरीके से एक्सप्लेन किया गया है। ठीक है, और ये पैसेज जो है टोटल दो सौ सतहत्तर वर्ड्स में है। अब इसको आपको शॉर्ट में लिखना है, इसको समराइज करना है, इसका प्रीफिक्स लिखना है, सार लिखना है। ठीक है, तो अब आप सार लिखोगे कैसे, उससे पहले आप यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दो, यहाँ पर इसका टाइटल क्या हो सकता है। ठीक है, तो टाइटल जैसे बसंत ऋतु के ऊपर है तो बसंत ऋतु की शोभा, ठीक है, बसंत ऋतु की शोभा ये जो एक टाइटल बन सकता है, बढ़िया टाइटल है। ठीक है, बसंत ऋतु की शोभा ये इसका टाइटल बन जाएगा। ठीक है, अब संप्रेषण क्या होगा, इसका सार क्या होगा, देखो आप इसको सिंपल लैंग्वेज में, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में लिखना है। ठीक है, अब जैसे यहाँ पर पूरा जो हम लोगों ने पढ़ा उसको समराइज करेंगे। जैसे बसंत ऋतु के आते ही शीत की कठोरता चली गई, पश्चिम की पवन ने वृक्षों के जीर्ण शीर्ण पत्ते गिरा दिए। ठीक है, वृक्षों और लताओं में नए पत्ते, रंग बिरंगे फूल निकल आए, उनकी सुगंधि सुगंध से दिशाएं खिल गई, खिल उठी। सुनहरे बालों से युक्त गेहूं के पौधे खेतों में हवा से झूमने लगे, प्राणियों की नस नस में उमंग की नई चेतना छा गई। ठीक है, आप देख रहे हो सारे ही जो शब्द हैं बिल्कुल शॉर्ट में हैं और एक्सप्लेन तो उन सारे ही पॉइंट्स को किया जा रहा है, लेकिन शॉर्ट में किया जा रहा है। ठीक है, इसी तरह देखो, आम की मंजरियों से सुगंध आने लगी, कोयल कूकने लगी, फूलों पर भौरे मंडराने लगे और कलियां खिलने लगी। प्रकृति में सर्वत्र नवजीवन का संचार हो उठा। ठीक है, तो ये आपने उसको शॉर्ट में लिख दिया, जो पहले आपको पैरा दिया था बड़ा सा, उसको आपने बिल्कुल समराइज कर दिया बहुत ही कम शब्दों में। ठीक है, और ये टोटल एक, एक छियासी शब्दों में आपने इसको समराइज किया। तो इस तरह से दोस्तों आपको समराइज करके लिखना है। सबसे पहले जो टॉपिक आपको दिया उसको एक से दो बार पढ़ोगे, आपको समझ में आ जाएगा किस बारे में, वसंत ऋतु की शोभा के बारे में था। उसके बाद आप देखोगे, जैसे पहला पैराग्राफ में देखा, इस पूरे को समराइज किया, यहाँ पर जो है ऋतुराज वसंत के बारे में था, तो यहाँ पर बसंत ऋतु के बारे में आपने यहाँ पर शुरुआत से कर दी, और इसी तरह से आप जो जो यहाँ पर पैराग्राफ थे उनको समराइज करते चले गए कम शब्दों में। ठीक है, तो इस तरह से ही आपको ऐसे टॉपिक्स को कवर करना है, इस तरह से ही आपको प्रीफिक्स को लिखना है, राइट। तो आई होप आपको समझ आ गया होगा कैसे बेस्ट वे में आप इसको लिखोगे, राइट दोस्तों। बाकी आप इसकी कंप्लीट सीरीज़ को देख लेना, इस पूरी प्लेलिस्ट को वॉच कर लेना, Precis Writing का ये कंप्लीट आपका जो है सीरीज़ होगा। और साथ ही साथ Letter और एसेज भी आप यहाँ से कवर कर सकते हो। सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं ऑलरेडी करा रहा हूँ डेली बेसिस पे, आप इनको वॉच करिए। और CHSL के लिए और GST के लिए एक न्यू बैच ऑलरेडी लॉन्च किया जा चुका है, तो उसको भी आप वॉच कर सकते हो, ठीक है। जाके आप इन प्लेलिस्ट को वॉच करिए, बढ़िया से सारे टॉपिक्स मैं यहाँ पर आपको कराने वाला हूँ, राइट। इसके साथ ही साथ आप इन बुक्स को ले सकते हो जो आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मिल जाएंगी। 60 प्लस टॉपिक्स यहाँ से आप कवर कर सकते हो और इसमें आपको विद इन वर्ड लिमिट सारे के सारे टॉपिक्स मिलेंगे, लेटेस्ट पैटर्न पर बेस्ड होंगे। 60 प्लस टॉपिक्स यहाँ से आप कवर कर सकते हो। ऐसे Letter दोनों ही सिंगल बुक में आपको मिल जाएंगे, राइट। और लोएस्ट कॉस्ट में आपको ये बुक मिल जाएगी, एडिशनल 30% Discount भी आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप इनको डिस्काउंटेड रेट पे बाय कर सकते हो अपने एग्जाम के हिसाब से, C C G L, C H S L, bank exam के लिए या फिर S S C G S T exam के लिए, ठीक है। सभी के लिए आपको बुक्स मिल जाएंगी, तो आप ले सकते हो और अपनी तैयारी को बेस्ट वे में कर सकते हो, राइट फ्रेंड्स। तो आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। और इसके साथ ही साथ आप टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना, इस पर आपको सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स मिल जाएंगी और सभी क्लासेस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी, ताकि आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो, राइट। तो आप ज्वाइन कर सकते हो टेलीग्राम चैनल को, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको। साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में ही पिन कर दूंगा, वहाँ से जाके आप डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हो। और आप सर्च भी कर सकते हो Studyguru Pathshala टेलीग्राम पर, तो भी आपको मिल जाएगा। इसके साथ ही साथ आप मुझे अनअकैडमी पर ही फॉलो कर सकते हो। और ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आप कोई सजेशन देना चाहते हो तो वो भी दे सकते हो, राइट। और वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक करिएगा इस वीडियो को, शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों में, और सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को अगर आप में से कोई नया है तो, राइट फ्रेंड्स। तो अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching.